नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, क्या आप सभी के पास भी है Union Bank of India का कोई Debit Card और आप चाहते हैं उस Debit Card को हमेशा के लिए बंद करना? कई लोग हैं जो कि एनुअली ज़्यादा चार्ज कट रहा है जो कि Debit Card का, पर वो लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आप जो कि इस कार्ड को बंद कर सकते हैं, या आपका कार्ड कहीं से खो गया है, आपसे मिस हो गया है, तो आप उसको जो कि हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। और ये जो प्रोसेस बता रहा हूँ, इस प्रोसेस को अगर आप करते हो तो इस साल के बाद है जो कि आपका इस Debit Card का कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, ये जो कि parmanently आपके अकाउंट से बंद कर दिया जाएगा। तो पूरा प्रोसेस मैं आप सभी को लाइव यहाँ पे अपने फ़ोन में करके दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप भी करना चाहते हो तो इस प्रोसेस को पूरा एंड तक देखें और बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, प्रोसेस को शुरू करने के लिए आपको है जो कि अपने फ़ोन में व्योम एप्लीकेशन, यानी कि Union Bank of India का एक एप्लीकेशन है व्योम, जिसको कि आप मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन कह सकते हो। तो इसको है जो कि आपको रजिस्ट्रेशन करके रखना होगा, जब भी है जो कि आप इस प्रोसेस को आगे कर पाओगे। तो आप यहाँ पे आते हो तो उसके बाद है जो कि सिंपली आपको यहाँ पे देखिए लॉगिन लॉगिन कर लेना होगा, अपना पिन वगैरह डाल के, जो भी आपने यहाँ पे लॉगिन पिन अपना बना रखा है वो पिन डाल के जो कि आप ऐप में लॉगिन कर लोगे सबसे पहले तो। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम यहाँ पे ऐप में लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ पे आपको जो कि स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आ जाना होगा और नीचे आप आते हो तो ये देखिए ट्रांजैक्ट, इस वाले सेक्शन में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे देखिए Debit Card. तो इस Debit Card वाले ऑप्शन पे है जो कि आपको क्लिक करना होगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक, तो यहाँ पर देखिए आपका जो कि Debit Card यहाँ पे शो कर रहा है और नीचे ही आप देखोगे तो आपको काफ़ी सारे जो कि ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे इस कार्ड को जो कि parmanently बंद करने वाले हैं। तो इसका मतलब बता देता हूँ, यहाँ पर है जो कि आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। तो कई लोग हैं जो कि सिंपली अपने कार्ड को जो कि यहाँ से ब्लॉक कर लेते हैं, तो वो लोग सोचते हैं कि उनका कार्ड जो कि parmanently बंद हो गया है, पर ऐसा नहीं है। आप यहाँ से ब्लॉक करोगे तो आपके कार्ड के जो कि चार्जेस तो काटे ही जाएंगे, पर कोई कार्ड का है जो कि मिसयूज़ नहीं कर सकता है। पर आपको parmanently बंद करना है, इसके सारे चार्जेस भी बंद करने, ए टू जेड हर चीज़ है जो कि बंद करनी है। तो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे Hotlisting, इस वाले ऑप्शन पे जो कि आपको क्लिक करना होगा। इस पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे पूछ रहा है और बता रहा है आपको once the card has been hotlisted it can not be use again including POS ATM for online transaction. यानी कि ये साफ साफ कह रहा है यहाँ पे कि अगर आप एक बार है जो कि अपने कार्ड को Hotlist कर देते हो तो फिर है जो कि आप इस कार्ड का इस्तेमाल कहीं पे भी नहीं कर पाओगे। तो हमें इसका इस्तेमाल कहीं करना ही नहीं है, इसे हम बंद ही करना चाहते हैं। तो सिंपली प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे। जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो आपको अपना Debit Card है जो कि सेलेक्ट करना होगा यहाँ पे ऑप्शन में से, और उसके बाद है जो कि ये यहाँ पे पूछ रहा है रीज़न, Hotlist करने का रीज़न क्या है, तो हमारा रीज़न है यहाँ पे कुछ भी आप डाल सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप अदर्स भी डाल सकते हो, रिमार्क लिख दोगे तो आप कुछ भी लिख सकते हो, यहाँ पे जो भी लिखना चाहते हो वो आप लिख सकते हो। उसके बाद सिंपली है जो कि नीचे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पे कंफर्मेशन मांग रहा है आपसे फाइनली, तो यहाँ पर है जो कि आपको कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर आप डालोगे अपने ट्रांजैक्शन का पिन, जो भी आपने अपने ऐप का पिन बना रखा है ट्रांजैक्शन पिन, वो यहाँ पर आप एंटर कर दोगे और उसके बाद सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दोगे। तो सबमिट वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हो, देखिए वी आर that fast, तो सक्सेसफुली है जो कि हमारा Debit Card है जो कि Hotlist हो चुका है। यहाँ पे हमें एक एसएमएस भी मिल गया है, देख लीजिए, your debit card ending with four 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 has been blocked. तो ये parmanently है जो कि बंद हो गया है। अब जो कि अगर आपको नया कार्ड इशू कराना है तो आपको ब्रांच में विजिट करना होगा या फिर आपको है जो कि ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से है जो कि आप अपने Debit Card को parmanently Hotlist कर सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।